हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आप बोल रहे होंगे अच्छे ही हैं, जब तक से आप नहीं आई थी अच्छे ही थे, बढ़िया चल रहा था। अब आप बायो लेके आ जाती हैं रोज़ यहाँ उठा उठा के उगलने के लिए, तो क्या करूँ, मेरा भी काम है, अब उगलना तो है ही, किसके पे उगलूँ? आप ही मेरे जो अजीज़ हैं जिसको मैं ये अपना सब कुछ बता सकती हूँ। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का, जो कि आपको पता ही है हम नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं और इस नए चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं वही फेमस क्लासिफिकेशन जो सभी का प्रिय है और आगे तक काम आएगा। तो शुरू करते हैं चैप्टर नंबर सेकंड से, जो क्या है, जीव जगत का वर्गीकरण, कि जीवों को कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं हम, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो एक बार हम चैप्टर फ्लो देख लेते हैं कि कैसे पढ़ना है हमें इसे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे वर्गीकरण की आवश्यकताएं, कि क्या आवश्यकता है ये सब करने की, क्यों माथा फोड़ी कर रहे हैं हम इतनी। उसके बाद वर्गीकरण का इतिहास क्या है, कि कहाँ से शुरू हुआ, कौन है, पकड़ के लाओ उसको, ताकि हम पता चले कि क्या है ये सिचुएशन। 5 जगत अवधारणा जो कि फेमस है, जिसको व्हिटेकर क्लासिफिकेशन बोलते हैं आप लोग, कि 5 किंगडम क्लासिफिकेशन। और 5 किंगडम क्लासिफिकेशन यानी 5 जगत अवधारणा का वर्गीकरण करना है, उसके बारे में पढ़ना है और उसका वर्गीकरण भी करना है। फिर वायरस जो कि आजकल बहुत फेमस है जब से कोरोना आया है, और उसके बाद है वायरोइड। और फिर लास्ट हम पढ़ेंगे प्रियॉन्स, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रोन्सक हिंदी में। चलिए, तो आज का जो लेक्चर फ्लो है वो कुछ ऐसा रहेगा। वर्गीकरण की आवश्यकताएं, कि क्यों वर्गीकरण आवश्यक है, अध्ययन की सुविधा, और यानी कि क्या क्या आवश्यकता है। उसमें सबसे पहला हम पढ़ेंगे अध्ययन की सुविधा, जैव विकास का प्रक्रम क्या है उसके बारे में पढ़ेंगे, और जाति वृत्ति अध्ययन क्या है, नए जीवों का अध्ययन क्या है, और वर्गीकरण का इतिहास क्या है इसके बारे में, और 4 जगत अवधारणा, 5 जगत अवधारणा और 6 जगत अवधारणा के बारे में मेन मेन पढ़ेंगे, बाकी सब छोटा छोटा है इसीलिए। चलिए शुरू करते हैं। तो वर्गीकरण की आवश्यकता क्यों हुई, क्या ऐसा आफत आन पड़ी जो वर्गीकरण लाना पड़ा? तो हम आसपास आप देखते हैं, आप दुनिया जान को छोड़ दीजिए, आप तो अपने घर की बात कीजिए। आपके घर के आसपास अगर मैं आपको बोलूं कि आप मेरे को बताओ, एक लिस्ट बना के लाओ कि कितने सारे पौधे हैं और कितने सारे एनिमल्स आपके घर के आसपास, 1 किलोमीटर ही, ज़्यादा नहीं जाना, दूर तक तो जाते ही नहीं हम, पास आलसी लोग हैं। तो क्या करना है कि 1 किलोमीटर तक प्लांट्स और एनिमल ढूंढ के लाओ। अब एनिमल्स तो फिर भी आप ढूंढ के फोटो चिपका दोगे, नाम चिपका दोगे, क्या सारे प्लांट के फोटो प्लस नेम बता पाओगे आप मुझे? गिने चुने जो आपके घर के गार्डन में लगे हुए रोज वोज, इसके बारे में छोड़ दो, मैं बोल रही हूँ जंगली में भी आप चले जाओ, कहीं भी जंगलों में चले जाओ, मतलब जहाँ पे प्लॉट खाली वाली पड़े हो वहाँ उग रहे हैं, उनका नाम बता दो, क्या बता पाओगे? नहीं बता पाओगे। तो इसीलिए इसी दुविधा को सॉल्व करने के लिए क्या हुआ कि संसार में करोड़ों जीव है, प्लांट भी बहुत सारे हैं और एनिमल्स भी बहुत सारे हैं। उनमें से प्रत्येक का अध्ययन कर पाना सुविधाजनक नहीं है। मतलब एक एक को अगर मैं चाहूँ कि मैं अध्ययन करूँ तो क्या करूँगी, उसको पकड़ के लाऊंगी, उसकी चीरा फाड़ी करूंगी, ऐसे थोड़ी करूंगी। तो हमने क्या किया, उनको अलग अलग ग्रुप में बांट दिया। ये कुछ ऐसा है जैसे आप स्कूल जाते हैं, है ना। अब आप सोचो कि आपके स्कूल में सारे बच्चों को एक साथ एक ही क्लास में बिठा दिया जाए, नर्सरी टू 12th, क्या हाल होगा, किसका नाम किसको पता होगा और किसको क्या पढ़ाया जा रहा है कुछ समझ नहीं आएगा। तो हमने क्या किया कि पढ़ाने के लिए, मतलब स्टडी के लिए एक एक क्लासेस बना दी, ठीक है, कि ये फर्स्ट में पढ़ेगा, ये सेकंड में पढ़ेगा, उनके ज्ञान के हिसाब से, उनकी उनकी श्रद्धा के हिसाब से कि कौन कितना पढ़ सकता है। तो इसी तरह हम क्या करते हैं, यहाँ पे भी हम क्या करते हैं कि करोड़ जो सुविधाजनक करना है, मतलब जो सुविधाजनक नहीं है उसको जो सुविधाजनक करना है, अध्ययन की सुविधा के लिए सभी जीवों को समूहों में बांटा गया है, बांट कर आसानी से उनका अध्ययन कर सके, इसीलिए हमने ऐसा किया है। तो ज़्यादा उन वैज्ञानिकों पे गुस्सा करने की जरूरत नहीं है कि क्यों बनाया क्लासिफिकेशन, आपके लिए ही बनाया है। चलिए, तो ये देखिए, ये सारे एनिमल मेरे घर के आसपास नहीं मिलते, आपको ढूंढने के लिए बोला था, लेकिन मेरे घर के आसपास जो मिलते हैं उसके 2-3 के मुझे नाम पता है। एक तो पार्थेनियम मिलता है और एक आर्जिमोन मैक्सिकाना मिलता है, ठीक है, ये दो नाम मुझे पता है वीड्स के, बाकी तो पता नहीं। चलिए, तो ये जो है ये क्या है, ये सारे एनिमल देखिए, भिन्न प्रकार के खूबसूरत एनिमल, नेचर बहुत, जैसे मैंने आपको बोला बायो को पढ़ना बिल्कुल इजी है क्योंकि हम उसे देख सकते हैं, उसको विजुअलाइज कर सकते हैं, उनके बारे में पढ़ सकते हैं। ऐसा सारे सब्जेक्ट नहीं कर पाते, मतलब विजुअलाइज नहीं कर पाते हर चीज़ को। तो ये देखिए इतने एनिमल है। अब इन सबको अगर आपको देखना है, समझना है, स्टडी करनी है, आगे कोई रिसर्च करनी है, दवाइयाँ बनानी है, जो भी करना है, तो इन सबको स्टडी करना पड़ेगा। तो हमने क्या किया कि अध्ययन की सुविधा के लिए, मतलब स्टडी करने के लिए इन सबको ग्रुप में बांट दिया। जैसे जो उड़ने वाले थे उनको पक्षी बोल दिया कि भाई तुम पक्षी हो। ये जो नीचे चलने वाले थे, ये रैबिट है, आप है, मैं हूँ, इन सबको मैमल्स में डाल दिया हमने क्योंकि इनमें मेमोरी ग्लैंड थी। ये भी मैमल है, ठीक है, ये हाथी भी मैमल है। फिर जो पौधे जैसे, मतलब ऐसे हरे बिरंगे रंग वाले दिखते थे, खुशबू देते थे, उनको हमने बोला कि तुम आज से प्लांट हो, ठीक है। और गाय भी मैमल में आती है। ये जो है वो एम्फीबियंस है, यानी उभयचर है, क्योंकि ये क्या थे, ये पानी में और जमीन पे दोनों साइड रहते थे। ऐसे बीटल इंसेक्ट्स में डाल दिए, और ये भी मैमल है वैसे, ये भी इंसेक्ट है। तो इस तरह हमने क्या किया, इनको क्लासीफाई कर दिया। जैसे आपको अलग अलग क्लास में बिठा दिया ताकि आप एक साथ बैठ के मस्ती नहीं करो। ये भी मस्ती कर रहे थे तो इनको हमने क्लासीफाई कर दिया, ठीक है।
तो सबसे पहला रीजन क्या है वर्गीकरण का? अध्ययन की सुविधा के लिए। दूसरा रीजन है जैव विकास का क्रम ज्ञान। अब दुनिया में कितनी बार, जब आप बच्चे थे तब से आप ये क्वेश्चन सुनते आ रहे हो कि पहले मुर्गी आई या पहले अंडा। जवाब मिला है क्या आज तक आपको? बताओ बताओ, पहले मुर्गी आई या अंडा? ये सवाल आया कि नहीं? इस सवाल का जवाब कौन देगा आपको? इस सवाल का जवाब वर्गीकरण ही देगा, यानी साइंस ही देगी। और मैं बताऊंगी आज आपको इसका जवाब कि इसका जवाब क्या है, क्योंकि इसका सही जवाब है कि जैव विकास का क्रम ज्ञान होता है। क्या है ये जैव विकास? तो जैव विकास ये बताता है कि वर्गीकरण के माध्यम से किसी जीव का विकास, मतलब ये जो जीव बने हैं अलग अलग प्रकार के, चाहे आप हो, चाहे पौधे हो, चाहे कोई भी इंसान जो जानवर है वो है, वो कैसे बना है और कहाँ से बना है, किस प्रकार वह किससे हुआ है, यानी कि मुर्गी से अंडा बना है या अंडे से मुर्गी बनी है, ये कैसे पता चलेगा? तो ये अध्ययन से पता चलता है, वर्गीकरण की मदद से पता चलता है। कैसे पता चलता है अभी बताते हैं आपको। तो आज जो सवाल है हमारा, पहले मुर्गी आई या अंडा, उसका जवाब तो आज मैं आपको देकर जाऊंगी। तो सुनिए सवाल का आंसर। सबसे पहले कौन आई? मुर्गी आई, अंडा नहीं आया। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसका एक आंसर है जैव विकास। कैसे जैव विकास? तो ये ऐसे जैव विकास कि हम जो मानते हैं कि पहले क्या हुआ, अगर हमारी बात आप देखेंगे तो हम क्या मानते हैं कि हम कहाँ से आए हैं, तो हम बंदरों से बन के आए हैं। ये किस चीज़ कैसे पता चला हमें? जब हमने स्टडी की। तो ऐसे ही मैं आपको कुछ ग्रुप बताती हूँ। जैसे सबसे पहले माना जाता था कि पहले क्या थे, सारे जानवर जो थे वो कहाँ रहते थे? पानी में रहते थे। कहाँ रहते थे? पानी में रहते थे। तो जितने भी पानी वाले जानवर हैं उनको हमने एक ग्रुप में बांट रखा है। वैसे तो और भी ग्रुप में पानी वाले, लेकिन बस आपको जो पता है मैं आपको आपके लेवल पे जाके समझाना चाह रही हूँ। तो उन सबको हमने कह दिया कि वो मछलियाँ थी और उनको एक ग्रुप में बांटा हुआ है हमने, जिनको हम पिसीज कहते हैं, है ना, मत्स्य ग्रुप। ठीक है। फिर ये पाया कि जब मछलियों को धीरे धीरे जब वातावरण चेंज हुआ, उनकी खाने की अवेलेबिलिटी कम हुई और बहुत सारी चीज़ें हुई, तो मछलियों ने क्या किया, धीरे धीरे ज़मीन पर आना शुरू किया। अब कुछ मछलियाँ जो है आपको ज़मीन पे दिखेगी, इसका सबूत कि डॉल्फिन आती है बाहर, है ना, आती है ना पानी से बाहर। कुछ ऐसी सील होती है, जो सील आपने देखा, वैसे तो उसका ग्रुप ही अलग है, लेकिन आपके लिए अगर वो पानी में रहती है तो वो थोड़े टाइम के लिए बाहर आती है। कछुआ जो पहले पानी में रहता था, आपने देखा होगा बाहर आता है। तो धीरे धीरे मछलियों ने कहाँ आना शुरू किया, स्थल पे आना शुरू किया।
ठीक है, तो अब कुछ मछलियों जैसा या मछलियां ही आप समझ लीजिए, या ऐसे जीव जो पानी में रहते थे वो धीरे धीरे स्थल पे आना शुरू हुए। तो जब उनको स्थल पे ज़रूरत होती, मतलब खाना पीना अच्छे से अवेलेबल होता है, तो वो स्थल पे रहते थे, मतलब लैंड पे रहते थे। और जब उनको कोई दूसरी रिक्वायरमेंट जैसे जनन वगैरह करना है, रिप्रोडक्शन करना है, बाहर बहुत गर्मी है, ठंडक में स्विमिंग पूल में जाना है, तो वो पानी में चले जाते थे। तो ऐसे जो स्थल और जल दोनों में रहते थे, फिर उनको हमने किस में बांट दिया, उभयचर कहने लग गए उनको कि ये उभयचर है और ये कहाँ से बने हैं, पिसीस से बने हैं। ठीक है, यानी मत्स्य से इनका विकास हुआ है इनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। आपने लेमार्क और डार्विन के सिद्धांत पढ़े होंगे, वो भी यही कहते हैं। पूरी तरह से तो कोई भी सही नहीं है, लेकिन डार्विन, लेमार्क ये सब क्या कहते हैं कि जिराफ को जैसे जैसे पहले वो ठिंगना हुआ करता था, लेकिन उसका क्या हुआ, जैसे जैसे उसको लगा कि झाड़ी ऊपर है, उसकी गर्दन नहीं पहुंच रही है, तो वो ऐसे ऊंचा कुचक के खाने लगा और उसकी गर्दन क्या हो गई, लंबी हो गई। ऐसा ही सब में हुआ। डार्विन भी यही कहते हैं कि अचानक कुछ ऐसे लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं, उपार्जित लक्षण, जिसकी वजह से हमें चेंज आ जाता है और नई जाति उत्पन्न हो जाती है। तो ऐसा ही कुछ हुआ, कुछ चेंज हुआ और ये उभयचर बन गए। फिर इनको लगा कि नहीं यार, दोनों में मजा नहीं आ रहा, हम तो एक ही तरह रहेंगे, पानी में भी जीवन लीला है वैसी कठिन है और बड़ी बड़ी शार्क हमको खा जाती है। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया कि हम तो सिर्फ स्थल पे रहेंगे। तो वो किस में चले गए, वो बन गए रेप्टाइल्स या रेप्टिलिया, जिसमें क्या आती है आपकी छिपकली आती है, है ना, और लिजार्ड आती है सारी, और इस तरह की चीज़ें आती हैं। तो ये रेप्टिलिया बन गए। अब कुछ रेप्टिलिया तो एग्जिस्ट करें, मतलब रहे, और कुछ रेप्टिलिया जिनका जीवन समाप्त हो गया, जैसे डायनासोर भी लिजार्ड के तरीके का ही दिखता है, तो वो रह नहीं पाया, सहन नहीं कर पाया, वो चेंज नहीं कर पाया। यहाँ से इन्होंने अपने को चेंज कर दिया, इन्होंने इनसे अपन को चेंज कर दिया, लेकिन वो चेंजेस नहीं कर पाया, तो उसकी जो जाति है वो खत्म हो गई। अब इन रेप्टिलिया ने सोचा कि यार यहाँ तो बड़ी बड़ी शार्क कभी कभार खाती थी, फिर हम जल में चले जाते थे, बाहर आ जाते थे, यहाँ तो बड़े बड़े टाइगर वाइगर घूमते रहते हैं, कभी चील आती है ऊपर से हमको उठा के ले जाती है, तो ऐसी चीजें हो रही। तो उन्होंने कहा कि ये चील कैसे उड़ती है, तो उन्होंने क्या किया, उड़ने की कोशिश की और धीरे धीरे उनमें पंखों का निर्माण हुआ होगा, कुछ तो हुआ होगा, जीन वगैरह चेंज हुए होंगे, और धीरे धीरे ये क्या करने लग गए, उड़ने लग गए। इसके सबके सबूत है भाई, कुछ भी वो नहीं है, इनके बीच की जो गप्पे ठोक रहे हैं ना हम, इनके सबके सबूत है, फॉसिल्स मिले, इनके जीवाश्म मिले। ठीक है, उड़ने लग गए, जिसको हमने बोल दिया कि ये क्या बन गए, अब पक्षी बन गए। ठीक है, और फिर पक्षी से क्या हुआ, इनमें पक्षियों में फिर कुछ रिक्वायरमेंट हुई, समय चेंज हुआ, समय का काल बदला, और फिर हम बने मैमल्स।
ये दो पैरों वाला जानवर जो आपके सामने खड़ा है वो बना, जिसे हम मेमेलिया या स्तनधारी कह रहे हैं, ठीक है। तो इन सब के जैसे स्तन और पक्षियों के बीच की योजक कड़ी जिसको आप बोल रहे हैं, योजक मतलब ऐसा एक पक्षी मिला हुआ है फॉसिल में जिसमें कुछ लक्षण तो मेमेलिया के हैं और कुछ लक्षण जो है वो उड़ने वाले के हैं। ऐसा एक आर्कियोप्टेरिस मिला हुआ है, आर्कियोप्टेरिस नाम रखा गया है उसका, उसमें कुछ गुण तो पक्षियों के हैं और कुछ गुण कैसे हैं, रेप्टाइल्स के हैं, मतलब उभयचर। कुछ तो वो लिजार्ड जैसा दिखता है और उसमें है, और कुछ ऐसे हैं जो पक्षी जैसे दिखते हैं। तो अब आपको जवाब मिला होगा कि पहले मुर्गी आई, इन मुर्गियों में कुछ ऐसे, ये मुर्गी कैसे बनी होगी, उसके पुराने वाली किसी पीढ़ी से, जब उसने पूरी तरह पक्षी नहीं बन पाई होगी। आपने देखा होगा कुछ पक्षी पूरा आकाश में नहीं उड़ते, जैसे मुर्गी इतना हाइट पे नहीं उड़ती है तो पक्षी लेकिन उड़ती नहीं है। ऐसे ही मोर है, पूरा हाइट पे नहीं उड़ता। तो धीरे धीरे इन रेप्टाइल्स ने ही उड़ना सीखा होगा, तो ये कम हाइट पे उड़ते थे, फिर धीरे धीरे उन्होंने अपनी प्रैक्टिस बनाई और गए। और इसका मैं बोल रही हूँ झूठ नहीं है, ये इसके सबूत मिले हुए हैं, जिसका मैंने आपको एग्जाम्पल दिया आर्कियोप्टेरिस। तो पहले मुर्गी आई, मतलब पहले जब कोई दूसरा एनिमल, इसका पिछला जो रहा होगा, मतलब इसका जो पूर्वज जो रहा होगा उससे मुर्गी बनी, और फिर मुर्गी के एक नई जाति के रूप में बन गई है, और फिर इसने अंडा दिया होगा, तो इसकी जातियों की संख्या मतलब जनन किया इसने, और इसमें क्या हो गया, संख्या में वृद्धि हो गई। तो पहले जीव बनता है और वह जीव अपनी जब संतति को बढ़ाता है अंडे देकर या बच्चे देकर, तो ऐसा होता है। तो अब आप जवाब दे सकते हैं कि क्या जवाब दे सकते हैं कि जैव विकास के प्रक्रम में, मतलब जो ये हम डेवलपमेंट पढ़ते हैं जीवों का, उसके हिसाब से सबसे पहले कौन आई, मुर्गी। कहाँ से आई होगी वो, रेप्टाइल से आई होगी, क्योंकि हमारे जो पक्षियों के पूर्वज हैं वो क्या कहलाते हैं, रेप्टाइल्स कहलाते हैं। चलिए, तो जवाब मिल गया आपको, कौन आई भाई, मुर्गी। अब सवाल अधूरा नहीं है। तो पहला है जैव विकास के दृष्टिकोण से हमने देखा कि कौन पहले आया कौन बाद में आया, किसके कैरेक्टर किससे मिल रहे हैं, किससे सिमिलर लग रहे हैं, इस तरह से। ऐसे ही है जाति वृत्ति अध्ययन। जाति वृत्ति अध्ययन क्या कि हम वही पूर्वजों का पता लगाते हैं कि हम आए तो हैं, मतलब मुर्गी आई तो है लेकिन किससे आई है। जैसे अभी मैंने बोला रेप्टाइल से आई होगी अगर बनी होगी। सबसे पहले जो पक्षी बने थे वो कहाँ से बने थे, रेप्टाइल से बने थे, ठीक है, रेंगने वाले जंतुओं से बने थे। तो ऐसा ही हमें भी कहा जाता है कि हम जो है वो कहाँ से बन के आए हैं, हम जो है वो बंदरों से। हमारे पूर्वज कौन थे, बंदर थे। क्यों? क्योंकि आप देखोगे हमें और उनमें क्या है, बहुत सारी समानताएं हैं।
और कुछ के चेहरे भी आपको बंदर जैसे दिखते होंगे, जैसे अभी मेरा दिख रहा होगा, है ना। तो बंदरों जैसे हमारा फेस है, वही दो हाथ है, पैर है, है ना, बाल भी है शरीर पे, भले ही कम हो गए। तो ये क्या हुआ, विकास के प्रक्रम की वजह से हुआ, जैव विकास, क्योंकि हमको लगा कि नहीं इतने सारे बाल की कोई जरूरत नहीं है, कपड़े पहन के भी हम क्या कर सकते हैं, ठंड को बचा सकते हैं। तो हमने धीरे धीरे हमारे शरीर में ऐसे चेंज हुए कि बाल कम हो गए। तो बालों का होना, जैसे हमारे दो हाथ दो सर, फिर मेमोरी ग्लैंड होना, ठीक है, और वेस्टिजियल ऑर्गन जो आप पढ़ते हैं जब आप हिस्टोलॉजी पढ़ेंगे, तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये हमें बताती है कि हम कहाँ से आए हैं, बंदरों से आए हैं। और चिंपैंजी वगैरह को तो देख लो आप, बिल्कुल हमारे जैसे एक्टिंग वगैरह सीखना सब कुछ करते हैं। तो ये ऐसे ही मुर्गी का भी आपको बताया जो, तो पूर्वजों का ज्ञान होता है हमें, ठीक है। उसके बाद नए जीवों का ज्ञान होता है कि अभी जो जीव है तब तो ठीक है, ठीक है, जैसे अभी हम मानव हैं, ठीक है, मानव में मान लो आजकल जैसे जीन चेंज हो रहे हैं, आजकल बच्चा कितना दिमाग तेज होता है, उसका लेवल कितना हाई होता है। हो सकता है कि 15, 20, 25 सालों बाद जब बहुत सारी पीढ़ियां बन जाए तो हमें भी बहुत सारे कुछ चेंजेस आ जाए, तो हम जो मानव है उसकी भी कोई नई जाति, जिसको हम क्या बोलते हैं आजकल सुपरमैन, कोई सुपरमैन बनकर निकल जाए, जो कहानियों में सुनते हैं हम कि हो सकता है कोई ऐसा टाइम आए कि हमें कोई ऐसी शक्ति आ जाए और हम सुपरमैन बन जाए। वैसे कुछ इंसान जीवन में भी अच्छे काम करके सुपरमैन बनते हैं, तो सुपरमैन बन जाए, तो ऐसा हो जाए। या फिर आप देखिए कि कुछ कीड़े होते हैं, अगर आपने बीटल की छोरी पढ़ी हो, बीटल समझते हैं आप, एक कीड़ा होता है बीटल। ये क्या होता था, ये एक इंडस्ट्रियल एरिया में रहता था जहाँ पे बहुत पॉल्यूशन था, और ये हरे कलर का था, पौधों पे या ब्राउन कलर के पेड़ों पे बैठता था ये, तो इसको आसानी से पक्षी देख लेते थे, ठीक है। बीटल एक स्पीशीज, एक जाति। अब क्या हुआ कि इसने सोचा कि ये मेरे को आसानी से चील कौवे खाने लग जाते हैं, तो इसने क्या किया, अपने कलर में, अपने जीन्स में ऐसा कुछ चेंज करना शुरू कर दिया। और पॉल्यूशन तो था ही, उस पॉल्यूशन की वजह से उसकी स्किन में ऐसे कुछ चेंजेस हो गए, और वो चेंजेस कहाँ तक हुए, उसके जीन्स तक, गुणसूत्रों के अंदर तक चेंज हो गए। और ये कीड़ा जो है वो हरे से भूरा बनने लग गया, भूरा हो गया ये। अब ये बुरा हो गया तो पेड़ भी बुरे, वो भी बुरा, तो उसको देख नहीं पाता था। तो फिर इसने देखा कि भाई ये वाली जो कलर है ये तो बढ़िया है, इसमें तो जीवन सुरक्षित है, ठीक है। तो जब हमने क्या किया, इस कीड़े में और इस कीड़े में जनन करवाया, मतलब निषेचन करवाया, क्योंकि हम पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि सिर्फ जातियों में ही जनन होता है, है ना, एक जाति दूसरी जाति से नहीं कर सकती। जब जनन करवाया तो इनमें जनन नहीं हुआ, दिखने में सेम थे, कलर ही सिर्फ अलग था, लेकिन वो सिर्फ ऊपर से कलर अलग नहीं था, इनके जीन्स में भी चेंज हो गया था। तो ये कीड़े की जाति ही बदल गई थी, कोई नया ही जीव उत्पन्न हो चुका था। तो ऐसे ही नए जीवों की उत्पत्ति होती है। तो ये नया जीव है ये पता कैसे चलेगा? तो जब हम क्लासिफिकेशन देखेंगे, उसके बाहरी संरचना देखेंगे कि इसके भी दो हाथ हैं, इसके भी दो कान हैं, इसके यहाँ पे छेद है, उसके वहाँ पे छेद नहीं था, इसके हाथ एक हाथ है, उसके दो हाथ है, है ना। ऐसी जब समानताएं और असमानताएं देखते हैं तो हमें पता चल जाता है कि ये जो जीव है वो नया है। ऐसा नहीं कि कोई चिड़िया को, मैंने आपको पहले भी क्लास में बताया, कोई कलर पोत के ले आए कि मैंने नया जीव ढूंढा है, चीटिंग, ठीक है, तो वो पॉसिबल नहीं है। तो ये कैसे पता चलेगा? क्लासिफिकेशन से। अब वर्गीकरण का इतिहास, तो आप जिसको ढूंढ रहे थे कि कौन है जो ये वर्गीकरण लेके आया है, तो वो कोई एक नहीं है, और अब आप उनका कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि वो जा चुके हैं, ठीक है। चलिए, तो वर्गीकरण का इतिहास क्या है? सबसे पहले वर्गीकरण, वैसे तो और भी होगा, लेकिन हमारे पास जो डाटा है इकट्ठा उसके हिसाब से हम बात करते हैं कि सर्वप्रथम वर्गीकरण जो है वो अरस्तु ने दिया था। अरस्तु जिसको क्या कहा गया है? जीव विज्ञान, यानी कि जूलॉजी, अगर जीव विज्ञान नहीं बोले, जीव विज्ञान का भी और जूलॉजी का भी जनक का है, फादर ऑफ जूलॉजी और फादर ऑफ Biology कहा जाता है अरस्तु को, एरिस्टोटल को, ठीक है। तो इन अरस्तु ने क्या किया, जिन्होंने दो जगत अवधारणा दी कि जितने भी जीव वहां पे अवेलेबल थे उस टाइम, उनको उन्होंने क्या किया, दो भागों में बांट दिया। एक तो ऑब्वियसली जो हमें दिखते हैं पादप, और दूसरे जो चलते थे फिरते थे मजे करते थे किसी की नहीं सुनते थे, उनको डाल दिया जंतुओं में, यानी एनिमल में, ठीक है, अभी भी है। लेकिन उन्होंने जो क्लासिफिकेशन किया, मतलब पादप भी कोई एक टाइप के प्लांट तो नहीं है, बहुत सारे टाइप के हैं, तो उन्होंने प्लांट को सिर्फ किसके आधार पर डाला था, उसकी आकारिकी के आधार पर। आकारिकी मतलब जैसे वो दिखते हैं, सिर्फ उसके आधार पर इन्होंने क्लासिफिकेशन किया। तो पादपों को तीन कैटेगरी में बांटा उन्होंने। पहली कैटेगरी क्या थी? पहली थी पेड़, जिसको हम क्या बोलते हैं, वृक्ष, यानी कि ट्री, ठीक है। दूसरी कैटेगरी उन्होंने बोला शाक, जिसको हम बोलते हैं हर्ब। छठी सातवीं में पढ़े होंगे ये क्लासिफिकेशन ना, ट्री, हर्ब यानी शाक। और दूसरी है झाड़ियाँ, तीसरी है झाड़ियाँ, जिसको हम क्या बोलते हैं, श्रब। किसको क्या बोलते हैं पता है ना, पेड़ जो बड़े होते हैं जिनका तना कास्टिल होता है, सब सिक्स्थ में पढ़ के आए होंगे, एनसीईआरटी में 6th 7th में आ जाता है, जिनकी मोटी कास्ट होती है, बड़े होते हैं, तना मोटा होता है, वो पेड़ हैं।
ठीक है, जिनका तना बहुत छोटा होता है, हरा होता है, हाइट भी छोटी होती है, उनको हम हर्ब्स कह देते थे, जैसे धनिया है, पुदीना है, ये शाक में आते हैं। और तीसरा है झाड़ियाँ, जो पेड़ और हर्ब के बीच का कोई मेरे जितने साइज का कोई झाड़ी होती है और बहुत सारी ब्रांचेज होती है, जिसमें ज़मीन से सीधी ब्रांचेस निकली होती है, है ना। पेड़ में तो पहले तना होता है फिर ब्रांचेस होती है, हर्ब में भी तना होता है उस पर लेती है, लेकिन झाड़ियों में क्या होता है, झाड़ियों में ये ऐसे ब्रांचेस निकली होती है बहुत घनी, ठीक है। हाइट भी क्या होती है, पेड़ से कम होती है, तना इनका भी कास्टिल होता है, मतलब भूरे कलर का होता है, ठीक है। तो ये तीन बेसिक डिफरेंस आपने बचपन में पढ़े होंगे, थोड़े से बता भी दिए। जंतुओं को इन्होंने दो भागों में बांटा, ये भाई बुक में नहीं है तो आप साथ साथ नोट करते रहना। रक्त वाले मतलब जिसमें क्या हो, ब्लड हो, और एक रक्तहीन। अब आप बोलेंगे ऐसे कौन सा जानवर होगा जिसमें रक्त नहीं है, तो थोड़ा अपने आसपास निगाहें डालें, खून ही सब कुछ नहीं है। कॉकरोच मारा है कभी? कभी लाल कलर का ब्लड निकला उसमें? नहीं निकला। वो जो आपके बारिश में निकलते हैं ना कीड़े, जिसमें वाइट कलर का ब्लड, मतलब ब्लड तो नहीं होता, वाइट कलर का सीरम निकलता है। तो ऐसे जिसमें रेड ब्लड सेल्स यानी रक्त था, ब्लड था, और एक ऐसे जो रक्तहीन थे, उन्होंने सिर्फ दो कैटेगरी बांटी। ये अरस्तु का क्लासिफिकेशन था, ठीक है। उसके बाद ये कुछ भी नहीं है भाई किताब में, इसको नोट करते रहना। लीनियस द्वारा जो क्लासिफिकेशन है, तो लीनियस ने जो कहा था वो दो जगत अवधारणाएं दी थी। इन्होंने भी जगत वही बांटे थे दो, एक तो पादप और एक जंतु। लेकिन यहाँ पे इन्होंने जो आकारिकी ली थी, मतलब सिर्फ देखने के आधार पर जंतु और पादपों को बांटा था, एनिमल और प्लांट को बांटा था, इन्होंने ऐसा नहीं किया था। इन्होंने क्या किया कि आकारिकी मतलब फिजिकली दिखने के अलावा भी जो दूसरे लक्षण थे, आकारिकी के अलावा भी जो दूसरे लक्षण थे उन पे ध्यान दिया। लेकिन इसकी भी ये जो दोनों चीजें थे वो ज्यादा दिन तक चली नहीं, क्योंकि वही नए जीवों की जब खोज हुई तो पता चला कि एक जीव है, आपने पढ़ा होगा युगलिना, नहीं पढ़ा है तो मैं पढ़ा देती हूँ, उगलना तो है ही, ठीक है। युगलिना क्या है ये? युगलिना पैरामीशियम जैसा ही दिखता है, कुछ ऐसा, ये ऐसे ऐसे होता है। अब ये युगलिना जो था, पूरा नहीं बना रही हूँ, सिर्फ आधा अधूरा बनाया है, मतलब थोड़ा सा आपको ध्यान देने के लिए। पैरामीशियम टाइप का ही होता है, लेकिन इसमें फ्लैजिला होता है, पैरामीशियम में फ्लैजिला नहीं है। तो युगलिना जो था, इसको जब देखा गया तो देखा गया कि इसमें कुछ ऐसे लक्षण हैं जो पादपों से भी मिलते हैं और कुछ ऐसे लक्षण हैं जो जंतुओं से भी मिलते हैं, और इसीलिए युगलिना को पादप और जंतुओं के बीच की योजक कड़ी कहा जाता है, कनेक्टिव लिंक। जैसा मैंने बोला था ना कि हम ये कह रहे हैं कि इनके पूर्वज वो है, मुर्गी रेप्टाइल से आई है, उसका आर्कियोप्टेरिस है, ऐसे ही पादप से जंतु बने या कुछ ना कुछ इनके बीच में कनेक्शन है, ये सब फॉसिल्स बताते हैं, योजक कड़ियां बताती हैं। तो ये योजक कड़ी थी, क्यों? क्योंकि इसमें दोनों लक्षण थे। क्या दोनों लक्षण थे? युगलिना एक ऐसा जीव है जिसमें क्या पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, और क्लोरोप्लास्ट किसमें होता है?
मैम प्लांट में। तो इसका ये वाला लक्षण कैसा हो गया? प्लांट वाला, ठीक है। दूसरा युगलिना जो है, युगलिना में क्या नहीं होती है? सेल वॉल नहीं होती, मतलब क्या नहीं होती? कोशिका भित्ति नहीं होती। कोशिका भित्ति नहीं होना किसका लक्षण है? जंतुओं का लक्षण है। और भी है पर आपको इतने पता ही नहीं है और आज ज़्यादा बताने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि युगलिना अभी पढ़ा नहीं है, नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे हम या इसी चैप्टर में पढ़ेंगे तब बताएंगे। तो इनमें अब इस युगलिना को कहाँ रखें, इसको क्या बोलूँ, पादप बोलूँ कि जंतु बोलूँ, ये कंफ्यूजन क्रिएट हुआ। तो फिर लीनियस का क्लासिफिकेशन जो है वो ज़्यादा दिन तक चला नहीं। अब नेक्स्ट क्लासिफिकेशन पे आते हैं। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है तीन जगत यानी थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन। ये दिया था अर्नेस्ट हैकल ने। क्या किया इन्होंने भाई साहब ने, इन्होंने पादप और जंतु तो थे ही, इन्होंने एक और बना दिया प्रोटिस्टा। अब ये प्रोटिस्टा क्या है? प्रोटिस्टा में इन्होंने क्या रखा, यूकैरियोटिक को रखा, यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक समझते हैं ना, जिसमें न्यूक्लियस जो है वो पूरा अच्छे से बना हुआ रहता है, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन अच्छे से बनी होती है। और दूसरे टाइप के होते हैं प्रोकैरियोटिक। तो इन्होंने क्या किया, प्लांट लिए, एनिमल लिए और कुछ जीवों को किस में रख दिया, यूकैरियोट में रख दिया, जिसमें क्या थी, अच्छे से न्यूक्लियस मेम्ब्रेन भी थी और वो कैसे थे, यूनिसेल्युलर थे, मल्टीसेल्युलर भी थे, ठीक है, बहुकोशिकीय भी थे। और अधिकतर इसमें कौन रखे गए, शैवाल रखे गए थे, मतलब एल्गी रखी गई थी। लेकिन बाद में जब अध्ययन किया गया तो कई ऐसे शैवाल थे जो इस कैटेगरी में फिट ही नहीं आ रहे थे, ठीक है। जब क्लासिफिकेशन पढ़ोगे धीरे धीरे सब समझ में आएगा। तो शैवाल इसमें कहीं फिट नहीं आ रहे थे। और इसमें क्या हो गए, पादप तो कैसे होते हैं, सब स्वयंपोषी होते हैं, ठीक है। जंतु कैसे होते हैं, सब विषमपोषी होते हैं, मतलब अपना खाना दूसरों से बनाते हैं। प्रोटिस्टा में ऐसे थे जो स्वयंपोषी भी थे, वैसे तो मैक्सिमम स्वयंपोषी ही थे, सब स्वयंपोषी ही थे, लेकिन इनमें कवकों को जो बाद में डिस्कवर हुए, मतलब क्या डिस्कवर हुए हमारे, कवक यानी फंजाई। फंजाई क्या होते हैं, मृतोपजीवी होते हैं, यानी कि मरी हुई चीजों को खाते हैं। तो इनको कहाँ रखे, इनका तो कोई नामो निशान नहीं है इस कैटेगरी में, तो ये भी क्या हो गए भाई साहब, फेल, ठीक है। तो इसकी कुछ कमियां थी जिसकी वजह से ये चले नहीं। अब 3 से 2 एक चौथा बनाएंगे अपन, क्या हुआ, एक नहीं चला, दो नहीं चला, तीसरा चौथा बनाएंगे। तो इन्होंने क्या किया, ये थे कॉपलैंड सर, इन कॉपलैंड सर ने क्या किया कि चार जगत बना दिए। पहला बनाया मोनेरा, जिसमें प्रोकैरियोट को रखा, क्योंकि वहां पे भी प्रोकैरियोट के लिए कोई जगह नहीं थी, सिर्फ यूकैरियोट को रख दिया उन्होंने। तो प्रोटिस्टा में प्रोकैरियोट कहाँ गए? तो इन्होंने बोला कि मैं प्रोकैरियोट के लिए एक नया समूह बताऊंगा जिसमें मैं सारे प्रोकैरियोट को, एक कोशिकीय को, और किन को रखा गया, बैक्टीरियाज वगैरह को रखा गया, ठीक है, जनरल कि मैं इसमें रख देता हूँ। प्रोटिस्टा में वही यूकैरियोटिक बहुकोशिकीय को रख दिया जैसे उन्होंने रखा था, प्लांटी प्लांट्स को रख दिया, और एनिमेलिया में सारे जंतुओं को रख दिया। तो इन्होंने एक नया ही क्या करवा दिया, मोनेरा ग्रुप बना दिया। इस तरह से धीरे धीरे शुरुआत हो रही है। उसके बाद आए पांच जगत अवधारणा। अब आप देखेंगे चार जगत में भी कवकों को तो कोई स्थान नहीं दिया अभी भी, यानी कि फंजाई को तो बेचारे को पूछ ही नहीं रहे कि ये भी दुनिया में है या नहीं। कई बार हम पूछते हैं ना, हमारा होना ना होना बराबर है, ऐसे इसका होना ना होना बराबर सा ही चल रहा था। फिर आए पांच जगत अवधारणा लेकर WH Whittaker, ठीक है। इन्होंने 1969 में, इसी को हमें पढ़ना है पूरा डिटेल में, अभी तो सिर्फ शॉर्ट में बता रहे हैं आपको क्योंकि हम इतिहास पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो मोनेरा बनाया, मोनेरा में वही प्रोकैरियोटिक लिए, प्रोटिस्टा में यूकैरियोटिक को ले लिया, मतलब जिनमें अच्छे से क्या है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बनी हुई है, और यूकैरियोटिक में जो मोनेरा है उसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अच्छे से नहीं बनी हुई थी। इन्होंने कवक को स्थान दे दिया जो कि क्या थे, मृतोपजीवी थे, जो कब से बेचारे ढूंढ रहे थे कि हमें तो जगह दे ही नहीं रहा कोई, हमें तो पूछ ही नहीं रहा, उनको इन्होंने जगह दी और एक नया ग्रुप बना दिया कवक, जिसमें सारी कवक यानी फंजाई, फंजाई समझते हैं ना वो मशरूम वगैरह और ब्रेड पे जो फफूंद वगैरह लग जाती है वो, प्लांटी प्लांट्स और एनिमेलिया पता ही है सारे एनिमल। तो यही क्लासिफिकेशन दूर तक चला जैसे हम अभी भी पढ़ते हैं, लेकिन वही है कि कुछ तो नया करना है। तो एक साइंटिस्ट आए जो छह जगत अवधारणा लेकर आए, कॉल वुज, कैंडलर और व्हीलस। इन्होंने क्या किया, नहीं मैं व्हिटेकर क्लासिफिकेशन अच्छा नहीं है, हम इससे बेटर क्लासिफिकेशन दे सकते हैं, और उन्होंने क्या किया, छह जगत धारणा बनाई। अब अभी भी हम पांच जगत अवधारणा को ही फॉलो करते हैं, यानी कि व्हिटेकर के क्लासिफिकेशन को ही फॉलो करते हैं, क्योंकि व्हिटेकर और इनके जो ये 6 किंगडम क्लासिफिकेशन है इसमें कोई ज्यादा चेंज नहीं है। इन्होंने क्या किया, बस इन्होंने कब दिया, 1990 में, ठीक है। क्या किया इन्होंने कि जो मोनेरा था क्योंकि मोनेरा में सभी बैक्टीरियाज को रख दिया गया था, लेकिन बैक्टीरिया भी अलग अलग टाइप के होते हैं। कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो हर जगह रह जाते हैं, मतलब आपके आसपास बहुत सारे वायरस बैक्टीरियाज हैं, लेकिन कुछ ऐसे एक्सट्रीम खतरनाक बैक्टीरिया होते हैं जो 100 डिग्री के बॉइलिंग टेम्परेचर पे भी रहते हैं। वो कभी कभी स्वपोषी भी हो जाते हैं, कभी कभी विषमपोषी भी हो जाते हैं, ऐसे बदलते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं। तो इन्होंने क्या किया कि दो तरह के बैक्टीरिया की कैटेगरी बना दी, मतलब मोनेरा को ही इन्होंने क्या किया, दो सब कैटेगरी बना दिया। तो एक तरह से तो ये 5 किंगडम क्लासिफिकेशन को ही फॉलो कर रहा है, बस इसकी दो कैटेगरी बना दी। एक बना दिया आर्की बैक्टीरिया, आर्की का मतलब पुराना, ठीक है, तो पुराना बैक्टीरिया, और एक you bacteria. You का मतलब होता है सच वाला बैक्टीरिया, जिसको हम बैक्टीरिया कहते हैं, जिसके लक्षण हम पढ़ते हैं, वो जनरली सारे you bacteria के होते हैं। आज तक आपने जितने भी बैक्टीरिया के बारे में पढ़ा है वो सब you bacteria के बारे में पढ़ा है, क्योंकि आर्की बैक्टीरिया थोड़ा सा डिफरेंट है स्ट्रक्चरली, यानी संरचनात्मक रूप से। ये वही बैक्टीरिया, इनको बोले आग बैक्टीरिया भी कहते हैं। आग का मतलब पुरानी है ना, पहले, मतलब ये एडवांस है अभी वाले हमारे हिसाब से, कि इनसे तो मरते नहीं थे तो इनसे मार देंगे इनको, तो ये you bacteria अभी वाले हैं। और आप जितने भी कैरेक्टर पढ़ते हैं वो सारे you bacteria के ही पढ़ते हैं। आज इस बार हम आर्की बैक्टीरिया के भी पढ़ेंगे। इनको आग बैक्टीरिया कहते हैं। ये वही जो डिग्री बहुत हैवी ठंड में भी रह जाते हैं, कैसा भी आवास हो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता, डीप टाइप के लोग हैं ये। तो ये आर्की बैक्टीरिया है, इसका पढ़ेंगे हम क्या है। You bacteria, protista Thai, कवक, प्लांटी और एनिमेलिया, ठीक है। तो एक तरह का ये व्हिटेकर का ही था, इसलिए हम व्हिटेकर ही फॉलो करते हैं और उसके अंदर ही इसको दो भागों में बांट के पढ़ लेते हैं, जैसा कि अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपने देखा कि क्या इतिहास था, तो क्या क्या देखा हमने, एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने देखा कि वर्गीकरण की क्या आवश्यकताएं थी, ठीक है। तो देखा हमने अध्ययन की सुविधा से। फिर हमने आज जो इतने सालों से जवाब ढूंढ रहे हैं आप कि पहले मुर्गी आई या अंडा, तो आज हमने इसका जवाब ढूंढा कि पहले मुर्गी आई। उसके बाद हमने देखा कि जातिवर्ती विकास क्या होता है, ठीक है, और कैसे हम हमारे पूर्वजों को ढूंढ सकते हैं, उनसे मिल सकते हैं। उसके बाद नए जीवों के बारे में कैसे खोज हो सकती है, ये सब वर्गीकरण की आवश्यकताएं हैं। और वर्गीकरण चेंज होता रहा। इसका आपके फर्स्ट चैप्टर में एक क्वेश्चन है कि वर्गीकरण को चेंज करने की आवश्यकता क्यों है, उसका जवाब उस चैप्टर में नहीं है, इस चैप्टर में, क्योंकि समय समय पर क्या हुआ, अलग अलग साइंटिस्ट आए और नए जीवों की जैसे जैसे खोज होती रही तो हमारे ये जो वर्गीकरण है वो फेल होते रहे। भाई पहले फर्स्ट एक किंगडम आया, फिर दो किंगडम, तीन किंगडम, चार किंगडम, तो ये फेल होते रहे क्योंकि जीव नए नए बनते रहे। तो इसीलिए वर्गीकरण को हर समय चेंज करने की आवश्यकता है पड़ती गई। ये उसका आंसर है, ठीक है। कि उसका आंसर आपको इसलिए वहां नहीं दिया क्योंकि वहां था ही नहीं उस चैप्टर में, आंसर इधर है।
फिर हमने देखा अरस्तु का, एरिस्टोटल का क्लासिफिकेशन, फिर the Linnaeus का क्लासिफिकेशन जो आप बहुत द्विनाम पद्धति भी पढ़ते आए लीनियस की। उसके बाद इन्होंने तीन जगत अवधारणा दी जो अर्नेस्ट हैकल थे, उन्होंने पादप, जंतु और प्रोटिस्टा। उसके बाद आए चार जगत जो कॉपलैंड थे, जिन्होंने मोनेरा एक बनाया और हमारे क्लासिफिकेशन की शुरुआत कर दी। और उसके बाद पांच जगत अवधारणा में जो हमें पढ़ना है, मोनेरा, प्रोटिस्टा, कवक, प्लांटी, एनिमेलिया पढ़ने हमें पांच जगत अवधारणा जो WH Whittaker के द्वारा दी गई थी। और फिर उसी को थोड़ा सा डिटेल में जाके हमने क्या किया कि 6 बना दिए, मोनेरा को भी दो भागों में विभाजित करके। तो I hope आपको ये चैप्टर जो है वो, इस चैप्टर का टॉपिक जो है वो अच्छे से समझ आया होगा। छोटा सा आज लिया है क्योंकि फर्स्ट चैप्टर है और आपका जो माइंडसेट है वो बनाए रखने के लिए, क्योंकि एक साथ जहर उगलना मेरी खासियत नहीं है, तो धीरे धीरे देना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ।